ओम शांति।
तो विचार तो करना चाहिए, बिना विचार के परिवर्तन नहीं आता, ये तो आपको भी पता है। जब तक आप किसी भी चीज पर, कोई भी चीज आपने छोड़नी है जो आपको अच्छी नहीं लगती है, तो जब तक आप उस पर विचार नहीं करोगे, उससे घृणा नहीं करोगे किसी विकार से, तो आपसे छूटने वाला नहीं है। कहीं कहते हैं ना, हम पिछला मिटा सकते हैं कि नहीं, Drama में नूंध हम चेंज कर सकते हैं कि नहीं, कर सकते हैं संगम पर। किसने कहा नहीं कर सकते हैं? संगम तो नूंधने का समय है ना, तो आप कर सकते हैं। आपको याद तो है नहीं कि सतयुग में क्या पद पाया, द्वापर में क्या किया, कलयुग में क्या किया, आपको तो कुछ भी याद नहीं है। आपको तो सिर्फ इसी जन्म का याद है, और इसी जन्म में आप इसी प्रश्न में अटके हुए हो, क्या मैं Drama बदल सकता हूं? तो जब आपने जो कुछ किया वो कलयुग में किया, अंत समय किया, उससे पहले कितना कुछ किया वो तो कुछ भी याद नहीं। तो आप अपने इतने छोटे से पार्ट्स में भी कितने दुखी हो जाते हो, तो सोचो कितने समय का हमारा हिसाब किताब होगा, हमें कितना दुख दे रहा है। तो संगम पर हम नूंध सकते हैं, क्योंकि अभी हम संगम पर खड़े हैं, इसलिए वर्तमान होता ही है नूंधने के लिए। तो नूंधे। और संगम ही एक ऐसा समय है जब आप आदि मध्य अंत सब कुछ जानते हैं, इतने नॉलेजफुल है इस समय कि आपको सब कुछ पता है। कोई ऐसा प्रश्न बचता नहीं जिसका उत्तर आपके पास नहीं। तो कितनी निश्चिंतता है। किसी भी तरह का कोई भी प्रश्न आ जाता है उसका उत्तर है, ऐसे हवा में उत्तर नहीं है। हाँ, सुनने की आप में कैपेसिटी होनी चाहिए, तो आपके पास सारे उत्तर मर्ज हो जाते हैं। किसी भी चीज को आपके अंदर जो उधेड़बुंद होती है उसको स्वीकार तो आत्मा ही करेगी ना, मन बुद्धि करेंगे ना। तो जब मन बुद्धि साफ और स्पष्ट होंगे तो ऑटोमेटिकली उसके अंदर उत्तर कितने स्पष्ट और साफ दिखाई देंगे। अभी नहीं दिखते हैं, द्वंद्व है, क्योंकि हम आज्ञा आज्ञाकारी भी तो नहीं है। कभी मान लेते कभी नहीं मानते, जब अपने हिसाब से होता है वैसे कर लेते हैं, तो खुशी भी वैसी ही मिलेगी। तो दूसरों से उम्मीद लगाने के बजाय अपने आप से उम्मीद लगाओ कि मैं क्या करता हूँ। कई बार हम ज्यादा नब्बे परसेंट तो दूसरों से ही उम्मीद लगाए बैठे हैं कि इसको ऐसा नहीं होना चाहिए, तो दस परसेंट जरा अपने में देखना मुझको कैसा होना चाहिए। तो क्या जो मैं उसमें उम्मीद लगा रहा हूँ वो सारे लक्षण मुझ में है?
इसको गुस्सा नहीं करना चाहिए, इसको ऐसा नहीं होना चाहिए, इसको ऐसा एटीट्यूड नहीं अपनाना चाहिए, इसको सबके साथ मीठा व्यवहार करना चाहिए। तो क्या ये सारे के सारे लक्षण मुझ में हैं? इसको मेरी बात का सही जवाब देना चाहिए, इसको मेरे साथ उलझना नहीं चाहिए, इसको मेरे साथ बहस नहीं करनी चाहिए। तो क्या मैं परफेक्ट हूँ? तो व्यवहार के लिए भी हमें आज्ञा मिली हुई है, कर्मों के लिए हमें आज्ञा मिली हुई है। ऐसी कोई चीज नहीं है जिसके लिए हमें आज्ञा ना मिली, और आज्ञा मिली है तो पालन करो, निश्चिंत रहो। ओके, तो बाप समान बनने का सहज पुरुषार्थ आज्ञाकारी बनो।